आज की इस क्लास के अंतर्गत हम अखाद्य फसल और खाद्य फसलें किन्हें कहा जाता है इनको अच्छे जानेंगे। तो सबसे पहले तो आप खाद्य फसल समझिए किन्हें कहेंगे। वे फसल जिनका उत्पादन मुख्य रूप से खाद्य पदार्थों की प्राप्ति के लिए किया जाता है, यानी कि भोजन की आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए जिनका प्रयोग करेंगे, हम उपयोग करेंगे, जिनकी प्राप्ति का मेन उद्देश्य क्या है कि भोजन की प्राप्ति हो सके, जैसे गेहूं, चावल, दाल आदि। ये कौन सी फसलें हैं? खाद्य फसल। वे फसल जिनका उत्पादन मुख्य रूप से खाद्य पदार्थों की प्राप्ति के लिए किया जाता है या उनको उगाया जाता है, उन्हें खाद्य फसल कहा जाता है। उदाहरण में आप लिख दिया गेहूं, चावल, दाल आदि। उसी तरह अखाद्य फसल किन्हें कहेंगे कि वे फसल जिनका उत्पादन खाद्य पदार्थों के लिए नहीं करते, मतलब भोजन की प्राप्ति के लिए नहीं करेंगे, बल्कि जिनका उद्योग के लिए जिनका उत्पादन किया जाता है, जैसे उनसे रेशे प्राप्त करने के लिए रबड़ है, ये रेशेदार फसल है, ये सब कौन सी फसलें कहलाएगी आपकी? अखाद्य फसल। परिभाषा इस तरह से लिखिएगा कि वे फसल जिनका उत्पादन खाद्य पदार्थों के लिए नहीं करते बल्कि उद्योगों के लिए इसका उत्पादन किया जाता है, उन्हें हम अखाद्य फसल कहते हैं। रबड़, रेशेदार फसल आदि। ठीक है, नोट्स तैयार कर लीजिएगा। पहले आप खाद्य फसल को लिख लीजिएगा, इसके बाद में आप अखाद्य फसल की परिभाषा और उदाहरण लिखिएगा। ठीक है।